स्वागते गाईस आज एक और बड़े मज़दार से दिन में ये देखो भाई आज हम लोग यार यहां बीच पे आए हुए हैं और यहां भाई एक लाइन से ये सैंड कैसल्स बनाते जा रहा है देखो भाई कितने सारे बना चुका है अरे बस करो सिंजन कितना बनाओगे फ्र बनाए गये पूरा कंप्लीट क्या बात है यार चलो ठीक है यार इसे न मैं बनाने देता हूं वागी चलते हैं यह थोगा यहां इस पीड बोड ड्राइव करके आते हैं यह एक स्पीड बोड अभी अभी मैंने रेंट की है तो मैं सोच रहो थोगा सा यह चलाए हम लोग सम और यह अगे बात है यार अजुड कासी धूप निकली हूई थी पर भाई अभी न मौसम कुछ इस तरीके का है कि हलकी दूप निकली हुई है और उसी में भाई बारिस होई है ये तो भाई सबसे आजीब मौसम रखता है मुझे चलो अच्छा यार चलते हैं वापस देखे यार उसका सैंड कैसल भी मेरे ख्याल से तूटी गया होगा इस बारिस के चक्कर में वसे ये हम लोग पहुंच गए और यहां इतना ज़्यादा भाई भीग गया अब यार लगता है बारिस तेज आने वाली है क्या एक मिनट ये क्या फूरा बीच खाली क्यों हो गया वाज कैसे ये साइरन बाड कह है मतलब क्या सुनामी आने वा मी आवाली है क्या पूरे लौस सइंड्स में सुनामी आने वाली है जल्दी निकले अम लोग लेकिन कहां जाए हम लोग यार आप लोग चले ज़ाओ माउंट चिलियार्ट के टॉप पे वहाँ आप लोग सेफ़ी रह सकते हो अरे यार लेकिन वहाँ वह नहीं जा सकते यार एक मजबूरी है फ्रैंगर भाई याब वो कार्स ना हाँ भाई वही सारी कार्स गाईज यार क्या करें यार मुझे तो कोई समझ में नहीं आरा है वैसे उठो सिंचन चलो निकलते हैं क्योंकि हो सकता यार बाड determined ये बड़ते होगी किसी भी समय वैसे यार मैं इसलिए कहा रहा था पर कैसे यार कैसे यह सूचने वाली बात है पूरा रोट खाली ये लोग भी नहीं दिखाए दे रहे हैं रोट पे यहां तक की गैस ऐसा तो नहीं यार की सारे लोग निकल चुके हैं कहीं छुप गए हैं सिर्फ भाई मैं ही बाहर घूम रहा हूं ऐसे और देखो भाई अचानक सी यार मौसम भी चेंज हो गया है एक नट ये कोई बंदा जा रहा है हलो भाई तुम्हें सुनामी के बारे में पता चला क्या है हाँ सुनामी आने वाली है यार लेकिन मैं सोच रहा हूं कहां भागू मैं अरो यार तुम भी परसान हो लेकिन पता न जरा हम लोग इस तरीक्या का कुछ कर सकते हैं जैसे हम लोग अपने पूरे घर को घेर दें किसी चीश से घेर होगे अभी एक मिनट यह क्या हो रहा है यहां पर गाइस कुछ लोग साथ किड्नैप कर रहे हैं रुको तो यार इसे हम लोग बाहर निकले जरा अब निकलो तो ब किड्नैप कर रहा थो भाग रहा है कोई किड्नैप कर रहा है कोई किड्नैप करके पख्का भाग रहा था इस यहां पर तो गोली चलाने लगे यह यहां पर हमने बचा लिया हाँ चलो जड़ा देखें इसको किटनैप करके ले जा रहे थे यार चलो कुछ अच्छा काम तो किया हम लोगों ने चलो सिंचानब चलते यार यहां से अरे यार इने अप घर भी छोड़ना पड़ेगा क्या अच्छा ठीक है भाई तुम घर पहुंचो मैं इने छोड़ के आता हूं इनके घर पे ओके गाईस तो आच चुके हम लोग वापस यार इनके घर पे छोड़ने के लिए और एक सेकेंड यार यहां पर वेफ्स देखो जरा और यह सब क्या हुआ यार यह सब कौन ही आप है मरा पढ़ा है गाईस यार एक बार वेफ्स आप लोग देखो यहां पर समूद में वेफ्स कितने बड़े बड़े होने लगे हैं गाईस मुझे तो लगता है जल्दी से जल्दी हमें कुछ लोकेशन डूड़ना चाहिए वसे चलो भाई इन्हें हम लोग छोड़ते हैं इनके गाईस का यहां पर कारों की लाइन लगी हुये क्योंकि यह सारी कार अभी डेलवर करनी थे हमें सीमियोन को और यह कर में अभी ड्राइव करहों रहा हुए यह कर देना है तो चलो गैस इस कार को मैं यहां पार्क कर देता हूँ बाकि चलते हैं यार अंदर देखरो यार यह फाइट करने के चक्कर में पूरा भाई चलो गैस इन सब को हम लोग रिपेर करे जारा चलके हील करते हैं कुछ भाई दवा वगरो लगा देते हैं एंड गैस अब देखो यार थोड़ा अब सही लग रहा है यार पूरा यार पट्टी वगरा कर लिया हम लोग ने हां तो सिंचैन क्या किया जा यार को याडिया दोगे रेंगिट भीया मैं क्या तो रहा था एक दिवाल बनाने का मतलब कैसा दिवाल रेंगिट भीया कुछ ऐसा अब दिव हमें क्यारना पड़ेगा कि मांट सिर्यार के बराबर हमें दिवाल खड़ी करनी पड़ेगी उतनी उची अगर दिवाल लगा देंगे ना तो पानी अपने घर में आएगा नहीं और गाईस हमारा घर एकदम सेफ हो जाएगा रुको भाई मैं आपको बताता हूं किस तरीके से जैसे देखो गाईस यह अपने घर का पूरा बाउंडरी है अब यहां से गाईस एक लाइन से होते हुए चारो डिरेक्स हैं में अगर हम लोग बहुत उची उची दिवाल लगा दें तो भाई पानी घर में नहीं घुस पाएगा एक बाउंडरी सा बना दे बहुत उचा गाईस आप लोग जैसे अभी देख रहो यह एक छोटा सा बाउंडरी बना है न यहीं गाईस अगर बहुत उपर तक रहता यह रेड़ वाला बाउंडरी तो सोचो भाई अपने घर में तो पानी आता ही नहीं तो ऐसे ही गाईस यह जैसा रेड़ वाला बाउंडरी है पू पता नहीं यार इस समय सब मिलेंगे भी की नहीं मिलेंगे यह भी मुझे नहीं पिता और उस कार्से हम लोग नहीं जाएंगे यार क्योंकि इसमें बहुत हम लोग भीग रहते हम लोग इससे चलते हैं यह रेड़ वाली ले ले लेते हैं आज जल्दी बाहर आओ और ऐसे य होगा ना guys कि ये सारी cars भी safe हो जाएंगी ये cars guys बचाना बहुत जरूरी है हम लोग के लिए क्योंकि guys बाद में इनी cars को देना है सिम्योन को okay guys तो हम दोनों बैट चुके हैं और उधर चलें कि नहीं यह सिम्योन के showroom के पास जो construction site है सायद guys उधर नहीं जाना चाहिए उधर से लोग भाग चुके होंगे मुझे लगता है guys हमें चलना चाहिए इधर ट्रेवर के घर के आसपास हाँ guys उधर चलना चाहिए चलो guys उधर भी एक construction site है और वहाँ से construction वालों को हम लेके आ सकते हैं तो ठीक है भाई चलो जल्दी से चलें और देखते है guys कितने construction वाले अपने साथ आते हैं जादा से जादा चाहिए यर क्योंकि ये काम मुझे जल्दी से जल्दी कराना है बारिस का देखरो भाई स्पीड कितना ज़्यादा हो चुका है और अभी तो बिजली भी नहीं कराकरी ये थोड़ी दिर में भाई बिजली भी कराकना सुरू हो जाएगी फिर तो और भी ज़्यादा दिक्कत होने लेगा guys वो लोग जल्दी काम करने भी नहीं आएंगे यहाँ guys ट्रीन वेंड का प्लेटफॉर्म है ये ओके guys तुझरा इनसे बात करते हैं हेलो सर क्या आप लोग कुछ काम करोगे मेरा अरे क्या हो गिया क्या काम करना है बस एक छोटा सा काम है actually क्या है आप लोग को पता तो होगा कि सुनामी आ रही है लोसेंटरस में सुनामी आ रही है ऐसा तो मुझे कुछ नहीं पता अरे यार नॉर्मल सी बारिस तो है अरे नहीं सार ये नॉर्मल सी बारिस नहीं है ये सुनामी की बारिस है इतनी तेज बारिस होने वाली है न कि बहुत खतरनाक सुनामी आएगी और ये ट्रक कहा जा रही है वैसे ये ट्रक जा रही है कहीं काम से तुम बताओ सर बस मुझे इतना काम चाहिए कि मुझे एक बाउंडरी बनवानी है बहुत उची सी बाउंडरी अपने घर के चारो और अच्छा तो बाउंडरी बनवानी है तो उसमें हम क्या करें अरे यह तो आप ही लोग न बनाओगे अच्छे तो बनवानी है, चलो हम चलते हैं साथ में हाँ तो ठीक है सर, आजाओ आजाओ आप लोग जल्दी से मेरे गहर पे वैसे इस कार में तो दोई सीट है, आप लोग अपनी गागल से आजाओ चलो ठीक है, एड्रेस बताओ हम आते हैं पताने गाइस माउंट चिलियाट तक आएगा भी कि नहीं आएगा कोई confirm तो है ने क्योंकि गाइस माउंट चिलियाट बहुत दूर है यह रहा गाइस माउंट चिलियाट यहाँ पे और यहाँ से बाग आ रहा है एक साइड में कर देते हैं ताकि गाइस यह जो वाल बनाए यह लोग ना भाई अपना घर पूरा प्रोटेक्ट हो जाए हाँ अच्छे से प्रोटेक्ट हो जाएगा आप चिंता मत करो गाइस यह वाल आप लोग समझ रहे हो ना मान लो इधर पानी है तो यह दिवाल अगर र क्योंकि पैसे तो हम लोग के पास है नहीं तो फ्रेंगर भी आ फिर क्या करोगे आप भाई यार लेश्टर से कुछ बात करना होगा यार कहीं से पैसों का जुगाड हो जाए तब ही तो यह कुछ हो पाएगा गाइस कार्स तो यह देखो सारे हम लोगों ने एकदम सटा सट करा के रख दिये हैं और भाई इसी बीच में देख सकतो यह सारे कंस्रक्शन वाले बे आ गये हैं तो सर आपी से बात हुआ था ना हाँ मुझे से बात हुआ था बताओ कहां से सुरू करना है बस यार यही मेरा घर है देख लो पूरा बाउंडरी वैसे काफी बड़ा घर है तुम जाओ ट्रक लेके आओ ठीके भाई चलो हम लोग ट्रक लेके आते हैं बाखी गाईस यह पूरा घर बस यह घेर के ऐसे ही बना दे गाईस यार चलो हमें सिंजन के साथ चलना पड़ेगा क्योंकि दो ट्रक लानी है एक की पीछे एक करके हम लोग लेते आएंगे दो ट करते हैं यार तब तक यह लोग अपना कुछ काम करेंगे बाखी गाईस दो ट्रक लेके आनी है बारिस देखरो यार इतनी जदा तेज हो रही है और इस चकर में गाईस हमें कार चलाने में भी काफी दिक्कत हो रही है जैसे कि गाईस एक तम स्लाइड होता जा रहा है यह द इतना पानी बढ़ा कहां तक पानी आ चुका है अभी all right guys तो यह देखो यहां हम लोग construction site पर आ चुके हैं यहीं उन्होंने बोला है हमें लाने को और यह देखो guys दो ट्रक्स यहाँ पे हैं तो चलो भाई इनी दो ट्रक्स हों हम लोग लेके चलते हैं और इस बार भाई पै बैठो यर मैं तो चलता हूं इस वाले ट्रेक में तुम जाओ पीछे वाले में बैठो चलो गैस जा रहा है वो बैठने के लिए यहां पे गैस इस कार को हमने यहीं उपर रख लिया है यह कार हमी लोग की है आपको यादी होगा बैठो भाई सिंचन क्या होग यह चल नहीं प निकलते हैं पहले हाँ आओ रोट पे निकलू तब यार उसके बाद फॉलो करो मुझे आराम से चलो यह हम लोग आ चुके हैं में रोट पे आज़ा जल्दी आज़ा तुम भी यहां पे यह भी आ चुका है चलो भाई तो अब हम लोग निकलते हैं वैसे गाइस देखो काफ जल्दी पहुंचना है यार इतना इस पर बालू लोडेड है यार कितनी तेज चल पाएगी है और फिलाल वो देखो भाई लाइटनिंग शुरू हो गई अब भाई आसमान में देख रहो यार कितना तेज तेज बिजली चमक रहा है अब चलाओ यार क्या हो गया क्यों नही चला रहा है चलो गाईज अब निकलते हैं जल्दी से वैसे तुम पीछे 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 आना ऐसा मत करना कि ओवर टेक करके आगे निकल गए ठीक है फ्रेंगिल भाई आ रहे हो ना आराम से अरे या तुम्हारे देखने की चकर में देखो मैं लग गया यहां पे चलो गाई चलते हैं जल्दी से एक तो गाईज इतनी बड़ी बड़ी ट्रक मैंने पहले कभी चलाई नहीं है और अभी एका एक भाई हम दोनों को चलाना पड़ रहा है देखना से इंचान यहां पेल से लड़ सकता है ठीक है फ्रेंग भी है समझ गया मैं चलो गाईज अब चले हम ल दे रहा है फ्रेंग भी यह देखो यहां पे काम चल तो रहा है हां भाई यह देखो यहां पे कुछ यह लोग काम कर रहे हैं चलो ठीक है यार यह लोग को काम करने देते हैं सिंचन चलते हैं यार जरा रोड पे देख किया है यार क्या वहां पे है हालत है हां फ्रेंग भी चलो अच्छा गाईज अभी मैं पूछ लूँगा चलते हैं अभी जल्दी से ना गाईज देखते हैं बस पानी कहां तक पहुंचा उसके बाद आते हैं याद देखें यह लोग काम कितना करते हैं किसी स्पीड से करते हैं भाई कि कितना वॉलल तयार होता है कुछ या फिर न आने वाली है और गाइस हम लोग पहुंच गए यहां तक और पानी कहीं दिखाई तो नहीं दे रहा है एक मिनट एक मिनट एक मिनट भाई ब्रेक मारो अब यार यहां पर आगे इतने सारे वेब्स उठ रहे हैं यहां से वापस घुमा लो वरना हम भी पानी में बैह जाएंग गये गाइस एक बाद ड्रोन से देखें क्या रुको गयज पहले तो इधर रोड पे हम लोग चले ऊपर हाईट में चला हमारा घर ना गयज थोड़ा पहाड़ों पर है तो हम लोग गयज थोड़ा सेफ हैं अभी के लिए लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा कि हमारे घर पे कब पहुचेगा यह पानी एक पर गयज यहाँ पर रोखते हैं और ड्रोन उडा के देखते हैं आल राइट गयज तो यहाँ पर यहाँ पर तो पूरा जो रोड था वो सब पानी से भर चुका है यह तेखो गयज नीचे वाला रोड यहाँ पूरा पानी भर चुका ह अब यार ये तो काफी खतरनाक होता जा रहा है सीन यहां कितने उच्छे उच्छे वेवस उठ रहे है फ्रैंगल भाई या उपर चलो ये ड्रोन लेके नहीं तो इसी में डूप जाएगा हाँ भाई ये पी तुम बात सही करो चलो गैस अब चलते हैं वापस यार इसे लाते हैं अपने पास और गैस अब इस कार को हम लोग यहां से यू टन लेते हैं और चलके देखते हैं अपने घर पे वॉल कुछ बना की नहीं गाईस यार इन लोग को जल्दी काम करना चाहिए और लेश्टर का घर तो अब तक डूब चुका होगा ना हाँ फ्रेंगिन भाई यार जरा कॉल लगा के देखो उसे हाँ भाई रुखो यार जरा कॉल तो लगाएं उसको एंड गाईस यहां पर यार रिंग नहीं जा रहा है अब यह क्या बात हुई यार उसके यार रिंग क्यों नहीं जा रहा है फ्रेंगिन भाई यह क्यों हो रहा है अब यार कहीं वो यार कोई खत्रे में तो नहीं है गाईस यार हमें लगता है यार जल्दी से चलना चाहिए अपने घर पे अबे भाई मुझे यार पहले ही उससे मिल लेना चाहिए था एक बार अबे भाई तो मुझे गलती हो गए यार एक बार मुझे मिल लेना चाहिए था उसे कि कहा है वो या फिर भाई उसे पता नहीं पता भी चला होगा कि नहीं कि तुनामी आने वाली है यह हमने यहां से लिया यू टर्न और एक मिनट अब भाई यह अपना ही घर है यह तो पूरा बाउंडरी बन के त्यार हो चुका है और थोड़ा से इन लोगों ने रास्ता कुछ पता नहीं चल रहा है गैस कार से देखो सारा यह इन लोगों ने साइड में कर दिया है और यह सील कहा जा रही है अच्छा यह सीली साद उपा जा रही है पर एक मिनट भाई चलो जड़ा अंदर चलते है चौप देखें कैसा है यार उसका भी हमने साल चाल नहीं लिय यार सोबसे और एक मिनट यह सब यहां पर अब भाई मैं तुम लोग को ढूंड रहा था भाई लेश्टर में तुमारे घर जाने वाला था या तुमें कॉल भी लगाया मैंने अरे फ्रेंकिन मेरा बाड में यार मुबाइल बैग या अच्छा भाई ऐसी बात है और तुम यार कैसे यहां पर भाई हमें बस पता चला कि तुमारे घर पर यह बन रहा है तो हम लोग आ गए यहां पर रहने अच्छा चलो या ठीक किया या तुम लोग यहां पर आ गए गायस या देख सकते हो पूरा अब यहां पर तयार हो चुका है चारो तरफ से एक दम बंद हो सकता है चाहे भाई जितना भी यार बाड आ जाये तुफान आ जाये कुछ भी आ जाये पानी कितना भी बढ़े लॉस एंट्रस में हमारे घर में तो नहीं आ सकता एक मिनिट यहां खुला हुआ है अब यहार क्या यह सब बोकूफी कर रहे हैं यहां आप से आ सकता है भाई गैस यहार यहां देखो यहां पर इतना खुला हुआ है नीचे से पानी आ जायेगा अरे यहार बनाओ इसे सही से रुको गैस चलके जरा अभी मैं उन लोगों को डाट लगाता हूँ गैस यहार वैसे काम तो इन्होंने सही किया है और उपा छट पे सीली कैसा है प्रेंगर एक इधर है एक इधर है और एक उधर है भाई कितना यार यह सब मैनत कर रहे है सही में यार इतने बारिस में सच मैं भाई इनको तो सल्यूट है गैस यार इतने मैनत कर रहे है यार इन्हे अच्छा कासा सेलरी तो मिलना चाहिए गैस यार अबना मैं पैसे भी यार इन सब स भी पैसे लेंगे या, सारा पैसे मैं क्यों दो यार ये सब भी तो सेफ रह रहे हैं इसमें और देखो गाईस, ये है कुछ बाउंडरी बहुत मजबूत सी बाउंडरी बनाईए यार इंग लोगों ने, और इतना उचा पानी तो नहीं आएगा, क्यों सर क्या कहते हो नहीं भाई, इतना उचा तो नहीं आएगा तो ठीक है भाई, चलो जड़ा एक बार और आगे चल के देखूं मैं, एक तो भाई, ये लोग बीच-बीच में काम करने हैं मुझे साय डिस्टरब नहीं करना चाहिए हाँ फ्रैक्लिन भाई, चलो कूद जाओ यहां से अच्छा ठीक है भाई, चलो मैं जम्प लगाता हूँ एक मिन्ट, यहां से पूल में जम्प लगाते हैं मजा एगा भाई, सही में, सीरियसली चलो गाई, यह हम लोगों ने जम्प लगाया अब भाई, पूल में, अरे यार क्या यार, यहां पे तो हम लोग गिरे एकदम जस्ट साइड में, चलो गाई, चोट तो लगी है बहुत तगड़ी वाली, अब यार चलते हैं यार, इन लोग को यार, बात करते हैं जराइन से हाँ भाई, यार, पैसा देना पड़ेगा तुम लोग को ठीक है, फ्रेंक्लिन, पैसे देंगे यार, हम लोग और भाई, तुम्हारा कार बचाने के चक्कर में भाई ये सब करना पड़ा ये भी तो सोचो यार कि मैंने तुमारा घर भी बचा लिया हाँ यार वैसे ये भी बात से ये घर भी बच गिया यार इसी बाने तो ठीक है सर जल्दी से यहां लगाओ यार ये वाला वाल भी लगाओ थोड़ा से यहां पर खुला हुआ है ये सब रेडी करवाते है फिर फाइनल देखते हैं फाइनल लुक कैसा आता है यहां बाइक मेरी तूट गई क्या यार अरे यार ये लोग तो पुरा तोर फोर भी दिये हैं चलो अच्छा चलते है यार अंदर जरा घर में वेट करते हैं थोड़ी देर यार सिंचन क्या कर रहो रेंगिल भाया मैं तो यहीं अंदर हूँ गाइस देखो यार सही में अब सही में यार प्रोटेक्टेड तो मैं लग रहा हूँ यार चारो तरफ से और हाँ यार यार यहां पे थोड़ा बचा हुआ है यहां भी बनाना है हाँ मुझे पता है बनाना है वहाँ पे चलो गाइस कम सकम इन्हें पता तो है कि यहां नीच चलो जरा उपर से चल के देखते हैं हाँ यार चलो तो जरा एकदम टॉप पे चलें गाईस यार सारे कंस्ट्रक्शन वाले जा चुके हैं सारे तरफ से यार पैक करके हम लोग को अब भाई कहीं से भी पानी आने का चांस तो है नहीं तरफ्रेंगिर बैया चलो जरा चत पे चल के देखते हैं है भाई यार बहुत जोर जोर से आवाज आ रहा जा रहा है प्लीज आप पानी मता जाना आ यार अचानक से यां पे घईस ऐसा नहों यार की ये दिवाल तूटके पानी आ जाए ऐसा तो नहीं होगा ना फ्रेंगिर भाई ऐसा होना तो नहीं चाहिए यार बहुत मजबूती से हम लोगों ने बनवाया ये सब कुछ है चलो गया चला यहां पे आए और और भाई और यार यह तो अपने घर तक पानी आ गया है सट यार यहां देखो एक बार अपने बगल व तो प्लीज भाई इस वीडियो पर लाइक करो और चैनल को सब्स्राइब कर दो भाई और गाईस यहां पर देखो कॉर्नर्स एक दम अच्छे से पैक हैं सब तरप से गाईस हम लोग अच्छे तरीके से पैक हो चुके हैं प्रेंगिर भाई आप लिज यह देवाल नहीं तो चुके हैं एकदम भाई कहीं से भी अंदर पानी आने का चांस तो नहीं है तो गाईस अब हम लोग आप लोगों से मिलते हैं नेक्ट वीडियो में आप लोग इस वीडियो पर लाइक एंड चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलना बिल्कुल दोस्तों आप लोग इस वीडि और बाई